रीच शत्रो व्यवसायक अध्यैं zuk्रवी के अंतरगत हम भी सबस्क्राइबichen कि मॐ तो जाता है अंतरिक ब्यापार के अंतरगत आता है अर्ठाथ इस प्रकार से जिसे कि यदि भारत बेस के अंदर बिभिन्य प्रांतों के बीच में गुझरास्य माराष्ट या मड़्भ बेश से केरल या इस प्रकार से एक लिए के μट्षी बेलेत के बीच मैं जब आप आपसी ब्यापार किया जाता है ये एक जिले लें लेंन-वह से बडी मातरह में खरीट कर्यक्त करके फुटकर ब्यापारी को बेशते हैं ुत्पादन करता से हैं खटा माल खरीदेना चरीद से सेल करता है और खटी मातर में माल खरीदना और उसको जो है बिविन छोटी-छोटी काईयों में डिस्टिबूट करके बाट कर जो है फुटकर ब्यापारियों को बेचता है साथ में यह माल को बिक्री योग बनाने के लिए अन्यकारे जैसे बस्तू का प्रमापी करना करता है और एंवं पेकेजिंग आधि का कार भी थोग व्यापारी करता है तो इस परकार से क्तो हुट व्यापारी सच्चा चुप व्यापारी नहीं हे upfront कि है किंतु वह जो यहां पर उत्तौादक और फुटकर ब्यापारी के बीच क्या है एक कड़ी के रूप में एक पुल के रूप में एक सेतू के रूप में कार करता है वो कहलाता है थोग ब्यापारी अब आम तोर पर यह माना जाता है कि थोग ब्यापारी जो है वो बस्तू की यहाँ पर कीमत को बढ़ा देते हैं क्यों क्योंकि थोग व्यापारी जो है उतपादक से माल को खरीदता है उसका सेटी करना करता है उसका प्रसंस करना करता है फर उसका अपना इस खर्चंक ब prospects के लाभा उसका स्वहयम का अपना cyhamishan होता है तो इसी स्थित्म Etam टो यहां पर ब्यापारी के ब्हूंटा किए और के पक्षम है तरक अत्वा इसके दोस्ट थोव्व् ब्यापारी को ब्यापार में बीच में भूमका करनिद्य और नहीं करना चाहिए इस पक्षम है यहां पर दिये जा रहे है या इसके हानी किया है तो व्यापार के अंतरकत व्यापारी की जो भूमका होती है उत्पादन करता से माल को प्राप्त करके फुटकर व्यापारी तक पहुचाता है जिसके माध्यम से माल उभूकता तक पहुचता है यहाँ पर मानना है कि यह उत्पादन करत अर्थाराथ उत्तपादन करता और फुटकर व्यापारी उसके बाद सभूता के बीच में यह को नहीं होना चाहिए इनको खथा र॥ाथ इनका उनमूलन ना करता, यह क्या है क्योंकि माल का संग्रहित करके उसमें अपने लाभों को जोड कर कीमतों में ब्रद्धी कर देते हैं यहाँ पर जो ठोक ब्यापारी जो है फुटकर ब्यापारी को माल बेचने के लिए अपने पास जो है माल को संग्रहित करके रखता है और उसमें जो है अपना ला करता है आपूर्ती को प्रभावित करता है इससे भी क्या होता है कि बस्तू की कीमत यहां पर वो बढ़ा देता है जब कि कुछ का मत है कि थोग ब्यापारी जो है उत्तादक भूखता एवं फुटकर ब्यापारी के प्रती अनेक सेवाय प्रिदान करते हैं, अथा इनका समाप्त किया जाना या उनमूलन जो है किसी भी दस्टी से उचित नहीं है, तो यहाँ पर जो है हम देखेंगे कि इसके पक्ष में तर्क और बिपक्ष में तर्क है, कि थोग ब्यापारी जो है वो ब्यापार में होना चाहिए, अत्वा नहीं होना चाहिए तो यहां हम देखते हैं कि थोग ब्यापारी के उन्मूलन के पक्ष में तर्क मतलब थोग ब्यापारी को हटा देना चाहिए थोग ब्यापारी का ना होना अब यहां पर जो है इसके पक्षमित तर्क है यदि थोक ब्यापारी यहां पर जो है इसको हटा देने चाहिए यह क्यों करता है क्योंकि बस्तों के मूले में ब्रद्धी होती है यहां पर जो है उत्पादन करता के पास से माल को प्राप्त करता है उसको संग्रहत करता है उसक स्वयम का लाब भी उसमें जोड़ता है इसलिए ये क्या करता है वस्तुओं के मूले में क्या से करता है ब्रद्दि तुब्रद्धि माजा करता ता दीर भाफe इए दे हैं कि रत्रिम कमी माल को अपने पास एकρता करके नवाटकर अब्हार करता देल बाजारL बस्तों की कीमत क्या हो जाती है बढ़ जाती है तो इस प्रकार से ये बस्तों में जो है कि कित्रिम कमी पी पैदा करता है फिर ब्यापारिक चिन्नों का अवांचित प्रियोग ये उत्पादन करता से जो है घट्टी मात्र में बड़े प्रमाने पर माल को खरीद लेता है और प्रतिष्ठित बस्तों को ही बेचने का कारे करता है, और था सभी प्रकार के प्राप्तकों से सभी प्रकार की बस्तों के प्राप्त करके जो है, यह भीचने का कारें नहीं करता बलकि कुछ विसिष्ट और प्रतिष्च्ट बस्तूं का ही यह विक्रा करता है, उसी की एजनसिय यह लेता है, फर अधिक्तम लाव की प्रवक्ति, यहाँ पर जो है थोक ब्यापारी की जो है इक्षक्या होती है अधिक सदिक लाप कमाने की तो इस इस्तिती में वो क्या करता है यह वो अधिक सदिक लाप कमाने के चक्कर में बाजार में संग्रहन के माध्यम से जो है बस्तों की कृतिम कमी पैदा करता है बस्तों के बूले मे थोग ब्यापारी को हटा देना चाहिए दूसरा जो है थोग ब्यापारी के उन्मूलन के विपक्ष में तरक अत्वा थोग ब्यापारी के लाव यहां पर यह कहता है कि एक थोग ब्यापारी को जो है वो ब्यापार में होना आवश्यक है उसका होना जरूरी है क्यों क्योंकि यह रोजगार प्राप्ति का सरोत यह क्या करता है छोटे-छोटे दुकंदारों को जो है फुटकर माल बेशता है बड़े पैमाने पर स्वयम खरीदता है उत्पादक से फिर उसको उचोटी-छोटी इकाईयों में विभाजित करके जो है छोटे-छोटे दुकंदारों को ये माल को बेशता है तो इससे क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को रोजगार प्राप्त होता है वहीं उधार भी माल को बेशता है और साथ में जो है उनको विभिन ने प्रकार की छोटी-छोटी काईयों माल को बेशता है यहाँ पर तो रोजगार प्राप्ति का जो है ये माल उत्पादित किया गया है वो इस हिसाब से निशिंत रहता है कि जो माल उसने उत्पादित किया है थोग ब्यापारी उससे खरीद लेगा तो उत्पादन करता जो है यहाँ पर चिंता फ्री रहता है फिर माल संगरान की सुगधा उत्पादन करता का कारी क्या है माल को उत् करके वो थोग व्यापारी को पास भेज देता है थोग व्यापारी के पास जो है बड़े-बड़े कुदाम या संग्रहां इस्थल होते हैं जहां पर की वो उत्पादन करता से माल को संग्रहित करके अपने पास रख लेता है तो थोग व्यापारी के पास जो है माल को एकत्रि करता है पर छोट करने कार्ण wiring करता है इस तो भावयों की जानकारी है चुकि थोक ब्यापारी जो है फुटकर ब्यापारी से सीधा जोड़ा होता है और फुटकर ब्यापारी जो है भुखताओं से जोड़ा होता है तो भुखताओं के माद्यम से फुटकर ब्यापारी को जानकारी प्राप्त होती है मांग के सम्मन में और फुटकर ब्यापारी के ब्यापार में नहीं होना चाहिए कि उसके होने से हमाने लाब भी यहां पर हैं तो यह थोग ब्यापारी के पक्च और पक्च में जो तर्क हैं इसके बाद जो दूसरा फिंदू है यह फ्रकार वह फुटकर ब्यापार फुटकर ब्यापारी जैसा कि हम जानते हैं कि जो बाल को फुटकर रूप में भेजते हैं जिनको हम रिटेल सौप कहते हैं या जो ब्यापारी होते हैं वो कहलाते हैं रिटेलर तो यहाँ पर जो है बित्रन की प्रक्रिया में फुटकर ब्यापारी अंतिम कड़ी के रूप में सामने आता है अर्थात भुकता तक माल पहुचाने के रूप में ये फुटकर ब्यापारी अपना कार करता है जो संगटन या व्यक्ति के माल को उसके अंतिम भुकता को अंतिम रूप में उब्भुक्ता को बेचा जाता है वो कहलाता है यहां पर बीच में फुटकर ब्यापारी थोग ब्यापारी तथा उब्भुक्ता के मद्ध ये कड़ी के रूप में होता है जो वस्तु को ब्भुक्ता तक पहुचाने में मदद करता है तो इस परकार से जो स फुटकर ब्यापारी और फिर यहां पर यह उभ्भोकता तो इस परकार से हम देखते हैं कि माल जो अत्पादित जब होता है तो ब्यापारी के पास आता थोग ब्यापारी से पर फुटकर ब्यापारी के पास और फुटकर ब्यापारी के पास से पर वह अंतिम उभ्भोकता त तो फटकर व्यापानियों वे सभी क्रियाय सम्मिलत हैं जो अंतिम रूप से भोकताओं को बेची जाती है और भोकता यहां पर बगेर व्यावसायक उपयोग किये हुए स्वयम के लिए उपयोग करता है व्यक्तिगत रूप से उपयोग करता है अर्थात वो भोकता को उसके प्यक्तिकत तौर पर घहर व्यववसायक उपयोग वे हेतू उसको मालको बेचा जाता मेकरथि के अनुसार जो है ग्रहस्त को अंतिम भोकता वस्तों गविक्राइश्यू ऐस जो है फुटकर व्यापार तो यह जो है फुटकर व्यापारी की परिवाता है अब इसकी जो बिसेस्ता है कि सादार पर हमें इसको मानेंगे कि यह फुटकर व्यापारी तो फुटकर व्यापारी वही है जो अंतिम उभोकता को बिक्रे करता है अर्था जो वस्तु का उभोक करता है उसको जब माल बेच जाता है तो वो फुटकर व्यापारी की अंतरगा आता है फिर दूसरा जो है बिभिन्न प्रकार की वस्तुओं का मा बिभिन्न प्रकार के माल या बिभिन्न प्रकार की बस्तुओं अब फुटकर व्यापारी वो होता है जो बिभिन्न प्रकार की बहुत सारी हमारी देनन दिन कि आवश्यक्ताओं की बस्तुओं को रखता है जो से टूथ पेश्ट, साबुन, तेल, बॉसिंग पाउडर, कंगी, बहुत सारी जो हम धनन दिनी में जो हम बहुत सारी चीजों को यूज करते हैं और जोने हम छोटी-छोटी मात्रा में खरीदते हैं तो यह सारी हमारी बल चुकि यहाँ पर फुटकर व्यापारी का उब्भुकता से डिरेक्ट संपर्क होता है तो जब तक उब्भुकता उसकी सेवा से संतोष्ट नहीं हो जाता तब तक वो उस फुटकर व्यापारी से माल को नहीं खरीबता है तो यहाँ पर फुटकर व्यापारी जो है यह कि वो ग्राहकों से अधिक से अधिक निकड़ भी बना रहे ग्राहकों से निकड़ता इस्थापित करें उनकी आवशक्ता को पूरा करें समय पर उनको माल प्रदान करें और उनकी संतुष्टी के लिए बहतर क्वाल्टी का उचित पीमत पर बस्वूएं प्रदान करें फिर अंते में बस्तुमों का अन्य सुरोतों से क्रै यहाँ पर फुटकर ब्यापारी जो है बिविन्य प्रकार की बस्तुमों का अलग-अलग सुरोतों से माल को खरीदता है एक अत्रित करता है जरूरी नहीं है कि एक ही थोक ब्यापारी से वो माल को खरीदे अलग-अलग बिस्ष कि विष्ट पकार के थोग वयापारियों से बु 아니면 करा करी्ट सकता हैं फु फु चर भी přिसेचता हैं कि पिर स Right के पर इसके कारए हैं फुतकर वयापारी कि सबसे पहले कार क्या है विभिन्न वस्तु का 71 करना वोगताओं के लिए जड़ूरी आवश्यक वस्तु या सामगरी है उन सब को क्या करता है एकत्रित करके छोटी-छोटी काईओं में अपनी सौप में दुकान में सजा कर रखता 51 करना करता है घुटायों की मांग का नुमान लगाना positions calm refers शेत्र में भूकतायो कि डेमांड के स्प्रकार की वस्तियों की है उसका वो अनुमान लगाता ए fur tutte थी जट जोहर। वशहर। के इनसार उन्हें वस्तूर को बेचना। भोकताantes, पूर्टी एवहा वश्चक संग्रहां करना। यहां पर जो है समय समय पर उप्भोगता जिस प्रकार की वस्तों की मांग करते हैं उसकी पूर्ती के लिए वो जो है आवश्यक रूट से अपने पास संग्रहत करके माल को रखता है फिर वस्तु की हानी वा जोखिम को उठाना जिस प्रकार से थोग व्यापारी जो लार्ज स्केल पर माल को अपने पास एकत्रिस्ट करके रखता है इसी प्रकार से फुटकर व्यापारी भी जो है उप्भोगता की मांग को समय अनुसार पूरा करने के लिए माल को कुछ हद तक अपने पास संग्रहत करके रखता है तो ऐ कि मांग में किनी कारणों से परिवरतन होता है वनकी रूची के कारण रिविन किसी परिस्तियों के कारण Hai मांग में चेंज creating राता यह तो भो इसकी तो यहां पर बस्तु के चुनाओं से ताद पर है कि जैसे उदाना के लिए जब हम किसी शॉप में जाते हैं और किसी वस्तु को खरीदने के समन में यदि कोई डिसीजन नहीं ले पाते हैं तो ऐसी स्थिती में दुकंदार जो है बिविन्य प्रकार की वस्तु की कि यह बस्तु आपके लिए ऊचित होगी तो इस परकार तो बस्तु के चुनाओं में जो है उभोकता की फुटकर व्यापारी क्या करता है मदद भी करता है अब यहां हम देखते हैं अंतर थोग व्यापारी क्या है और फुटकर व्यापारी इन दोनों को बीच में अंतर प्रमक रूप से क्या है तो व्यापार की प्रक्रति थोग व्यापारी उत्पादक से माल खरीद कर फुटकर व्यापारी को बेशता है फुटकर व्यापारी जो हम यहां क्रेय विक्रे मात्रा में माल का क्रेय विक्रे की जाते हुशप ब्यापार जो एंट अधोर पर उसके के और फिर उसको उसी हिसाफ से बेशता है फिर तीसरा क्राय विक्राय पद्दती थोग व्यापारी जो होता है वो अक्सर माल को जो है नगत खरीदता है या इवन यह भी होता है कि थोग व्यापारी जो है कभी-कभी उत्पादन करता को माल को उत्पादन करने के लिए स्वयम अपनी ओर से पूझी को उपलब्द कराता है तो जहां थोग व्यापारी के अंतरकत जो है उसके दोरा माल को नगत उत्पादन करता से खरीदा जाता है वहीं फुटकर व्यापारी को माल जो है उधार वह अक्सर बेशता है अब यहां पर फुटकर व्यापारी जो है यह थोग व्यापारी से उत्पार माल खरीदता है और नगत विक्रे करता है जो छोटे तो कंदार है यह अक्सर माल को उधार खरीदते हैं और फिर हम और आपको जो है नगत कैस में यह माल को बेशते हैं फिर यह व्यावसाय का छेत कि इसमें ब्यावसाय का च्छेत अ बिस्त्रित होता है बड़े पेमाने पर इसका उत्पादन का आया पर होता है क्रैवरे होता है तो यह अपक्शेट इसका डिलना में संख्छत होता है जो हमारे गर के आसपास दुकान बगर होती हैं कि वो सिर्फ वहीं उसी दुकान तक सीमित है फिर माल का संग्रा है थोक ब्यापारी जो बड़ी मात्रा में बड़े पेमाने पर माल का संग्रान करके रखता है जबकि फुटकर में माल के संग्रान की विसेस आवशक्ता नहीं ह यहां बड़ी मात्र में पून्जी की आवश्छता होती है। गौण जया सकता है। तो यह थोग व्यापारी वुफतकर व्यापारी में कुछ प्रमुक अंतर हैं अब इसके भाद हम देखें कि इसके महत्व या गॉर्ण या लाब क्या है तो फुटकर व्यापारी जो एक कम पूझी से व्यापार को प्रारम किया जा सकता है बहुत थोड़ी सी पूझी से भी सप्सक्राइबitaire जो है अलग अलग प्रकार की जो बिसिस्ताय वाली वस्तुय हैं उनका जो है यहां पर विक्रा की जा सकता तो घ्राहख्स से निकंड़ता हुटकर व्यापारी जो है भूकता उसे सिधे संपर्क में बना रहता है और उसी के ilsौशं को महांग के अनुसार जो है बस्दूंग Chemical को उपलबत करा तो ने सभी वह में बना यहाँ पर सोर्ट्वाए की रएडबागी कि जैसे जैसे उसके पाउस मांग अनुन्रूप बस्तू cuarto होती और साथ ग्राकों को स्लाह समय समय पर जो है उसकी खिर और दोकाम में या उसके कि शौप में जो ग्रहक पहुंसते हैं, उनको वो बस्तु के बारे में विविन्न प्रकार की जानकारी देता है, उन्हें सलाह देता है, फ्रत गराकों की घर पहुंच सेवा, माल को जो है, बस्तु को जो है, वो गराकों के घर तक पहुंचाने की सेवा भी प्रतान करता है, तो ये फुटकर व्यापा पुल पारी के दोशिया हानी है, तो इसमें जैसे सीमे साधन होने के कारण पूझी की कमी से सन्चालन में असुविदार। फुटकर व्यापारी जो होता है वो सी में सादनों वाला होता है एकल सौमित वाला होता है इसमें एक ही सौमी की पुंजी लगी होती है तो ऐसी इस्तिति में पुंजी की कमी भी बनी रहती है संचालन करने वाला भी एक अकेला ही वेक्ति होता है यदि किसी दिन किनी कारणों से आपके फुटकर व्यापारी के द्वारा दुकान या शौप नहीं खोल पाए तो उस इस्सिती में क्या होगा उस दिन वो दुकान क्या हो जाती बंद हो जाती तो जो रेगुलर्टी संचालन की है बो प्रापरली यह यहां पर प्रभावित होती है तो सी में साधन होने के क पूंजी की कमी और संचालन में असुविदा होती फर एकल स्वामी होने के कहां बड़े पैमाने के ब्योसाय के समान जो है लाव इसमें नहीं होता है चुकि एक अकेले स्वामी की द्वारा इसमें पूंजी लगा जाती है उसका संचालन भी जो है एक अकेले व्यक्ति के ही द्वारा किया जाता है ऐसी स्थिति में जो बड़े प्यामाने के बाउसा है उनके इस्तर के समान लाव यहां पर प्राफ्त नहीं हुपा है पर आशीमेत दायट तो असे ताथ पर यहां पर यह है की फुटकर बियापारी से जो भी लाव यहानी होगे उसकी संपूर्ण जिम्मेदारी एक अकेले स्वामी पर ही होगी यदि कोई बड़ा नुक्सान हो गया तो ऐसी सिती में जो है स्वामी के दुआरा जो पूंजी लगाए गई है उसके अलावा जो उसकी व्यक्ति का संपत्ति उसका भी प्रेयोग यहां पर लाइविल्टीज क कि बस्तु को यहां पर बेचता है तो वो अधिक से अधिक मनाफ़ा कमाने का यहां पर प्रियास करता तो बस्तु की कीमत को जो है बढ़ा कर प्रसुत करता है तो बस्तु की अधिक कीमत हो जाती है फिर आस्थाई अस्थित्व अर्थात जब तक फुटकर व्यापारी के द स्वामी पर निर्भर करता है यदि उसका स्वामी रहेगा वो संचालित करता रहेगा तो भर्म या संस्ता या ब्यापार चलता रहेगा और उसके ना होने पर जो है वो ब्यापार बंद हो जाता है तो यह जो है फुटकर ब्यापार के लाव या उसकी हानी है कि कुछ के प्रमुकारियों को समझाइए चौथा थोग ब्यापारी एवां फुटकर ब्यापारी में अंतर इस्प्रश्ट कीजिए पांचवा फुटकर ब्यापार के महत्तों लावां तथा उसके दोश्रों या हानियों को समझाइए